आम आदमी पार्टी ने साफ तौर से केंद्र सरकार से मांग की है कि किसानों की मांग पर गंभीरता से ध्यान देना चाहिए। किसान हमारे अन्नदाता हैं, किसान आज परेशान हैं, जबकि देश की जीडीपी में सबसे ज्यादा योगदान कृषि क्षेत्र का है, लेकिन आज देश का किसान परेशान है। वो सरकार से सिर्फ एमएसपी की मांग कर रहे हैं, जिससे कि उपज का वाजिब दाम उन्हें मिल सके और कोई भी उनका शोषण ना कर सके। संवाददाता प्रभाकर ने आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद एनडी गुप्ता से खास बातचीत की।
किसानों से सरकार की बातचीत हुई लेकिन वो बेनतीजा हो गई है। किसानों के आंदोलन का दायरा बढ़ता जा रहा है। अभी भी किसान दिल्ली और आसपास के सीमाओं पर डटे हुए। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद एनडी गुप्ता साहब हैं। एनडी गुप्ता साहब, कल बातचीत हुई है और कल फिर बातचीत होगी, क्या लग रहा है, क्या रास्ता निकल रहा है?
देखिए, ऐसा है, हमें एक बात समझनी चाहिए सबसे पहले सरकार को, किसान जो है वो अन्नदाता है। किसान जो है वो जीडीपी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। आप अभी पिछले तिमाही की भी देखो तो अगर कंट्रीब्यूशन है थ्री पॉइंट प्लस का, तो वो जीडीपी में एग्रीकल्चर का है। आपको एग्रीकल्चर को, किसान को समझना पड़ेगा। ये मैंने पहले भी कहा है, किसान जो है एक तरह से देश की जीवन धारा है, मुझे कहना चाहिए जीवन धारा है ये। अगर इसके साथ छेड़खानी करी गई है, इनके साथ बेईमानी करोगे तो वो देश के लिए ठीक नहीं रहेगा। अब जो कल बातचीत हुई तो बातचीत क्या हुई, जब आप टस से मस होने के लिए तैयार नहीं है, उनकी बात को समझने के लिए तैयार नहीं है, आपने दिमाग में एक बात अपने मतलब को मतलब जो है बिल्कुल बैठा लिया है कि हमने जो किया वो ठीक किया है। एमएसपी का आप वो, वो कहते हैं कि एमएसपी सरकार की मंशा एमएसपी किसान को मिलनी चाहिए, वही किसान कहता है, लेकिन कहीं की प्रावधान ये जो है लॉ में होना चाहिए प्रावधान। अब वो कहते हैं कि लॉ में हम नहीं कर सकते, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर ही करने पड़ेंगे क्योंकि बार बार चेंज करना पड़ेगा। तो कितनी बार ऐसे प्रावधान हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, वो शेड्यूल के माध्यम से एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दे दी जाती है।
मतलब ये है कि एमएसपी को लेकर केंद्र सरकार को एक ऑर्डर निकालना चाहिए।
नहीं, ऑर्डर निकालना चाहिए एमएसपी को लेके, कानून में इसका प्रावधान करना चाहिए। ये क्या बात है कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर होंगे। अब अभी भी एक बात और भी देखने की बात है, किसान ही खाली ये नहीं करे कानून में दे दे, का वो कहते हैं हमारे एक एक दाना जो है वो हमें एमएसपी मिलनी चाहिए। अभी तक छः परसेंट किसान को टोटल फसल पे छः परसेंट पे एमएसपी मिलता है, नाइन्टी फोर परसेंट जो है। अब आप देखिए सब्जियों का क्या हाल है बाजार में, तो जो है अस्सी रुपये किलो, नब्बे रुपये किलो, वो किसान की भिंडी एक रुपये किलो खरीद, आलू दो रुपये किलो खरीद रखे। तो ये किस प्रकार की सरकार है? क्या सरकार देखिए किसानों को इस प्रकार से किसानों के साथ व्यवहार अच्छा नहीं है। और जहाँ कल मीटिंग हुई, मीटिंग में आपने क्या ऑफर करी, उनकी किस बात पर ध्यान दिया, कमेटी बनाने की क्या बात हुई, कमेटी तो आप सरकार है, आपने जब ये बिल पेश किया उसको कहते हैं मतलब जो है किसी आज तक ये नहीं बता पा रहे किस किसान संगठन से आपने उस पर जो है सलाह मशवरा किया।
बिल्कुल, कमेटी बनाने के बाद।
किसी प्रकार का आप सीधे अध्यादेश लाए, अध्यादेश से पार्लियामेंट में बिल लाए, बिल पे कोई डिबेट नहीं हुई, ना ना वोटिंग हुई प्रॉपर।
और पास करो।
आप कहते ध्वनि मत से जीत गए, ध्वनि मत से जीत जाना था। वहाँ के मैं भी पार्लियामेंट में था, वहाँ पे विपक्ष ने कहा भी इस पर डिबेट होनी चाहिए और इस पर कल फिर सवेरे ले आइए, कोई जल्दी नहीं है।
नहीं, लेकिन एक बात यह है ना कि अभी भी किसान डटे हुए हैं और सरकार फिर रास्ता कैसे निकलेगा? सरकार को तो झुकना पड़ेगा ना, या तो सरकार को किसानों की मांग मांगनी पड़ेगी।
देखिए, इसमें झुकने की बात नहीं है, इसमें बात यह है कि फैसला करने की, न्याय संगत फैसला करने की ज़रूरत है। अब उसमें जो है आज किसान को आपको एमएसपी, जब प्रधानमंत्री, आप ये बात समझिए, 2011 में जब ये मुख्यमंत्री थे गुजरात के, उस समय एक कमेटी बनी थी जिसके चेयरमैन थे आदरणीय के आदरणीय नरेंद्र मोदी जी। इन्होंने उस समय के प्रधानमंत्री सरदार मनमोहन सिंह को एक लेटर लिखा और उसमें कहा भी एमएसपी को आप कानूनी जामा पहनाइए। तो अगर आपने एक कमेटी के चेयरमैन रहते फैसला लिया, उसके बाद आप प्रधानमंत्री बन गए, तो आज आपके सामने क्या समस्या है, क्या अड़चन है, क्यों नहीं आप मान रहे?
बिल्कुल अड़चन तो है।
और किसान जो है ये बात समझ लेनी चाहिए, किसान जब तक जो है आप इन तीनों बिलों को वापस नहीं लोगे या उसमें अमेंडमेंट नहीं करोगे तो किसान वहाँ से वापस जाने वाला नहीं है। और रोज के रोज वहाँ किसानों की संख्या बढ़ती जा रही है और आगे बढ़ेगी।
बिल्कुल, तो एनडी गुप्ता साहब हैं जो साफ तौर से कर रहे हैं कि एमएसपी का जो मसला है उसको सरकार को सुलझाना चाहिए। किसान कुछ मांग नहीं रहे हैं, देश के अन्नदाता और उनकी समस्याओं पर सरकार को गंभीरता दिखानी चाहिए। इस समय दिल्ली से कैमरामैन तारा के साथ प्रभाकर कुमार।